किसी भी यात्रा की दो मुख्य जरूरते होती है एक यह सफर आरामदायक हो और दूसरी यह की सफर ज्यादा लंबा नहू मतलब जहां हमें जाना है वहां हम जल्दी पहुँच जाएं इसलिए हमें से ज्यादा तर लोग प्लेन से यात्रा करना पसंद करते हैं क्योंकि यह हम प्लेन में बैठने के बाद सबसे पहले एर होस्टेस आपको अपना मुबाइल बंद करने के लिए कहती है इसका कारण आपको बताया जाता है कि मुबाइल से निकलने वाले सिगनल पाइलेट के कम्यूनिकेशन सिस्टम को डिस्टब कर सकते हैं लेकिन सच बात तो यह है कि प्लेन में शांती बनाए रखने के लिए सारे यात्रियों को मुबाइल बंद करने के लिए कहा जा ताहे क्यूंकि इतने सारे यात्रियों के फोनों की आवाज से एर होस्टेस इरिटेट हो जाती है और किसी इमजेंसी के उपर अपना काम सही तरीके से नहीं कर पाते और हा अगर आपको यह बात बताई जाए कि आप जिस प्लेन पर बैठे हो उसका पाइलट सो रहा है तो आप पर क्या गुजरेगी लेकिन ऐसा कई बार हो चुका है कई पाइलेट लंबी यात्रा के दौरान अपनी थकान दूर करने के लिए कभी, कभी हलकी नींग भी ले लेते हैं और प्लेन को आटो पाइलेट मोड पर रख दिया जाता है। प्लेन में बिजनेस क्लास में सफर करने की इच्छा हर किसी की होती है लेकिन हम आपको ऐसा राज बताएंगे इसके बाद आप शायद ही कभी। प्लेन के बीच और आखरी की होती है। वैसे तो हर उडान से पहले ए होस्टेस द्वारा हर सीट की लाइफ जैकेट और अन्य सेफटी एक्विप्मेंट को चेक किया जाता है अपनी सीट पर बैठने के बाद सबसे पहले अपनी लाइफ जैकेट को जरूर देख लीजिए कि वह अपनी जगह पर है या नहीं। क्योंकि अक्सर देखा गया है कि प्लेन में सबसे ज़्यादा चोड़ी हुने वाली चीजों में से एक है लाइफ जैकेट और फिर जरा सोचिए कि प्लेन में कोई अपातकालीन परिस्थिती आ गई और आपको पता चला कि आपका अपकेट आपकी जगह पर नहीं है तो आप पर क्या गुझ रेगी। Like, comment, share this video and don't forget to subscribe this channel for more videos.